जैसे अपन हालसे मेथड और रोवर्ट मेथड किया था, वैसे ही एक गैंट किया भी, वैसे ही एक इमर्सन मेथड है। ये क्वेश्चन मैंने हमेशा दिया रहेगा आप लोगों को चार्ट। देखो स्टैंडर्ड टाइम दे रहा है एट आवर्स, आउटपुट भी दे रहा है eight units, rate per hour three है, यूनिट प्रोड्यूस कितना हो रहा है five six seven eight ten. इसमें प्रीमियम रेट देखो कैसे चलता है। अगर आपने सिक्सटी सेवन से सेवेंटी परसेंट की एफिशिएंसी दिखाई है तो आपको पांच परसेंट मिलेगा। अगर आपने सेवेंटी वन से एट्टी परसेंट की एफिशिएंसी दिखाई है तो सात परसेंट, एट्टी वन से नाइन्टी तो टेन, नाइन्टी वन से नाइन्टी नाइन तो फिफ्टीन, और हंड्रेड तक की एफिशिएंसी दिखाई है तो आपको मिलेगा कितना परसेंट, ट्वेंटी परसेंट मिलेगा इसमें आपको बोनस। चलो इसमें भी सेम बनाओ, यूनिट ऑफ आउटपुट लिखो, फिर नेक्स्ट कॉलम बनेगा इसमें डेली वेजेस, फिर इसमें बनेगा वर्क कैपेसिटी, बोनस। बोनस के अलावा देखो इसमें, देखो ये बोनस परसेंट बना सकते हो आप लोगों के बुक में बोनस परसेंट अलग से दिया है और बोनस अलग से कैलकुलेट किया है। टोटल वेजेस और ये हो जाएगा कॉस्ट पर यूनिट। देखो यूनिट ऑफ आउटपुट कौन कितना कर रहा है, एक पाँच छः सात आठ दस, तो फाइव हो जाएगा, छः सात आठ और दस। डेली वेजेस देखो कितना आएगा, रेट पर आवर कितना दे रहा है, थ्री दे रहा है। कितने आवर्स काम कर रहे हैं, देखो स्टैंडर्ड टाइम में दिया है एट आवर्स, तो सबका डेली वेजेस तो ट्वेंटी फोर ही बनना है, क्योंकि सबने आठ घंटे में एक ने पांच यूनिट बनाए, एक ने छह, एक ने सात, एक ने आठ और एक ने दस। वर्क कैपेसिटी देखो कितना परसेंट हुआ इसका, अगर इसने पांच यूनिट बनाया है आठ में से, कैसे कैलकुलेट करेंगे बताओ, सिक्सटी टू परसेंट आएगा। वर्क कैपेसिटी कैसे करते हैं कैलकुलेट बताओ।
देखो वर्क कैपेसिटी करने का एक फॉर्मूला बता रही हूँ, ऊपर देखो, अगर आठ यूनिट्स हमको कैलकुलेट करना है, देखो, अगर स्टैंडर्ड दिया है आठ यूनिट्स का तो ये कितना परसेंट हुआ? हंड्रेड परसेंट हुआ एक कंपनी की तरफ़ से, उसको आठ यूनिट्स काम चाहिए तो ये कंपनी का कितना परसेंट हुआ? हंड्रेड। तो हमने कितना बनाया है? पाँच यूनिट्स, तो फाइव यूनिट्स कितना होगा? तो ऐसी सिचुएशन में क्या करते हैं, हंड्रेड को डिवाइड करेंगे एट से, जो भी आपका आंसर आएगा, जैसे कि आपका आंसर आएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो हमने कितना प्रोड्यूस किया है? फाइव यूनिट्स, तो इंटू फाइव करना तो आएगा आपका आंसर सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। तो ये वर्क कैपेसिटी निकली आपकी सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। किसी को डाउट है यहाँ तक? सेम वैसे ही निकालो इसका, सिक्स यूनिट का हंड्रेड बाय एट करेंगे तो आएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, उसको मल्टीप्लाई कर दो सिक्स यूनिट से तो कितना आएगा? Twelve point five into six, seventy five percent इसने काम किया।
Seventy five.
Same इसमें देखो इसने कितना काम किया है, twelve point five into seven करो, eighty seven point five. Same eight में करो, ये किसने किया है? हंड्रेड परसेंट और इसने किया है one twenty five percent.
Five.
Clear है? तो देखो ये परसेंट पता चल गया, तो इसके अकॉर्डिंग ये देखो ये एफिशिएंसी निकल गई और उसके अकॉर्डिंग हम इसको क्या देंगे? बोनस। तो जो फर्स्ट वाले का है सिक्सटी टू, तो चार्ट में देखो सिक्सटी सेवन से स्टार्ट किया है, तो इसको कोई बोनस नहीं मिलेगा, तो इसका निल, तो इसका बोनस कोई बोनस नहीं रहेगा। इसका टोटल वेजेस आ गया कितना? ट्वेंटी फोर। और अगर आप इसको कॉस्ट पर यूनिट करते हैं, मतलब यूनिट वाइज ये, तो ट्वेंटी फोर को अगर आप डिवाइड करते हैं फाइव से तो कितना आएगा answer?
Ma'am four point eight zero.
Four point eight zero. Same आप इसमें आइए, देखो इसने कितना परसेंट दिया है? सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव सेकेंड में आ रहा है, सेवेंटी वन सिटी, तो इसको प्रीमियम कितना मिलेगा? सेवन परसेंट। तो बोनस परसेंट लिख लो सात, क्वेश्चन में दिया है सेवन परसेंट, तो बोनस निकालो सात परसेंट इसका, ट्वेंटी फोर का सेवन परसेंट निकालो,
Ma'am one point six eight.
Point six eight देखो, ये सेवन परसेंट ये वाला जो डेली वेजेस है उसका तो इसका टोटल वेजेस कितना हो गया?
One point six.
Twenty five point six eight और कॉस्ट पर यूनिट इसको डिवाइड करना twenty five point six eight को डिवाइड करना सिक्स से, क्योंकि इसने छह यूनिट प्रोड्यूस किया है तो आ गया four point two eight. Same वैसे ही, ये देखो 87.5 ये थर्ड कैटेगरी में इसका आ जाएगा टेन परसेंट वाला तो इसका बोनस मिलेगा आपको टेन परसेंट है तो टू पॉइंट फोर ज़ीरो ये हो जाएगा twenty six point four zero और अगर आप twenty six point four zero को सेवन से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा three point double seven. Same यहीं पे हंड्रेड परसेंट पे है तो ट्वेंटी परसेंट तो हंड्रेड का ट्वेंटी फोर का आप ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे, बताओ कितना आएगा। अच्छा एक चीज याद रखना, इमर्शन में फॉर्मूले में जो ये ट्वेंटी परसेंट होता है ना, जब ये हंड्रेड पे रीच करता है तो हर एक एक्स्ट्रा पे ट्वेंटी परसेंट मिलेगा, याद रखना, हर एक पॉइंट पे मिलता है उसको, जितने पॉइंट्स एक्स्ट्रा करता है।
Ma'am twenty bonus percent.
Twenty percent आया, आगे इसका अमाउंट बताओ बेटा, अमाउंट तो ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी परसेंट कितना आएगा?
Four point eight.
Four point eight zero, इसका टोटल हो गया twenty eight point eight zero, divide करो इसको थ्री पॉइंट सिक्स जीरो।
Four point eight.
अब इसका बोनस देखो वन ट्वेंटी फाइव दिया है तो इमर्सन में याद रखना हंड्रेड तक कितना बोनस था देखो ट्वेंटी था, ठीक है। अब ये वन ट्वेंटी फाइव है तो मैंने क्या बताया, हर एक एक्स्ट्रा पे एक एक्स्ट्रा मिलेगा, तो हंड्रेड तक तो इसको ट्वेंटी मिलेगा ही, प्लस इसने कितना एक्स्ट्रा वर्क किया है ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा काम किया है, तो हर एक परसेंट का एक बनेगा, यानी हंड्रेड तक का ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का भी ट्वेंटी फाइव मिलेगा, तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा फोर्टी फाइव परसेंट। किसी को डाउट है?
No ma'am.
तो इसका ये बोनस हो जाएगा ten point eight zero. Total wages हुआ इसका thirty four point eight zero और कॉस्ट पर यूनिट हो गई इसकी थ्री पॉइंट फोर एट। ये वाला याद रखना, EMERSON में हंड्रेड से जितना भी एक्स्ट्रा ऊपर आएगा, तो जैसे इसने वन ट्वेंटी फाइव किया यानी ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स एक्स्ट्रा किए, तो इसके बोनस में उतने परसेंट एक्स्ट्रा हो जाएगा, यानी हंड्रेड तक का ट्वेंटी और जो ट्वेंटी फाइव इसने एक्स्ट्रा किया है तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव हो गया फोर्टी फाइव परसेंट। किसी को डाउट है?